हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं मैचिंग टाइप ऑफ questions. आप देखेंगे कि JEE Main हो चाहे JEE Advance हो, वहां पे मैचिंग वन टू वन ही नहीं रहता है, one to more than one होता है। तो ये जो टाइप ऑफ questions मैं डिस्कस कर रहा हूं ये JEE Main और JEE Advance के लिए काफी यूजफुल है। और वैसे यदि आप NEET की तैयारी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छा है। तो आप ये questions के इवेल्युएशन के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले जो भी ऑप्शंस हैं आप उसको खुद ही आंसर बना के रेडी रखेंगे। फिर मेरे एक्सप्लेनेशन के बाद आप चेक करेंगे आपके आंसर सही है या गलत है। कितने आंसर सही हुए लास्ट के वीडियो में आप देख लेंगे। और यदि मान लिए कोई किसी क्वेश्चन के कंसेप्ट में या क्वेश्चन में आपको कोई परेशानी हो रही है तो आप क्या कर सकते हैं, सीधे जाइए आप comment बॉक्स में और वहां पे मुझे क्वेश्चन भेजिए। क्वेश्चन नंबर वन में देखिए, यहां पे tear gas, mustard gas, phosgene and Teflon दिया हुआ है और आपको यहां मैच करना है कि करेक्ट फॉर्मूला कौन सा है। तो एक एक को हम एनालाइज करते हैं। यहां पे देखिए टीयर गैस जो है इसको हम कहते हैं क्लोरोपिक्रिन और इसका फॉर्मूला होता है C C L three N O two. यदि ये क्लोरोफॉर्म होता तो हम क्या लिखते हैं, C H C L three. तो नाइट्रोक्लोरोफॉर्म इसका दूसरा नाम हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइट्रो क्लोरोफॉर्म। तो इसका मतलब टीयर गैस के लिए हमारा मैचिंग क्या हो जाएगा, ये आर। तो ए का जो मैचिंग है ये हो जाएगा आर। अब देखते हैं मस्टर्ड गैस क्या है। ये देखिए मस्टर्ड गैस का फॉर्मूला है C H two C L, C H two S, C H two, C H two C L. इसको कहते हैं alpha alpha dash dichloro diethyl sulphide. तो ये जो है मस्टर्ड गैस है, तो ये हो गया मस्टर्ड गैस। तो मस्टर्ड गैस का जो फॉर्मूला है ये आपको मैच किया पी से, तो बी का आंसर जो है पी हो जाएगा। फॉस्जिन, फॉस्जिन का दूसरा नाम है कार्बोनाइल क्लोराइड और कार्बोनाइल क्लोराइड क्या होता है, सी ओ सी एल टू। इसका मतलब फॉस्जिन के लिए हम जाएंगे की के ऊपर, ये हो गया क्यू, तो सी का ऑप्शन ये जो मैचिंग है ये हो गया क्यू। और टेफ्लॉन जैसा आप जानते हैं ये पोली टेट्राफ्लोरोइथिलीन कहलाता है, मतलब सी टू एफ फोर का जो है हम लेते हैं पॉलीमर, तो ये हो जाएगा टेफ्लॉन का एस। तो आपके आंसर कैसे हो गए, यहां पे मैं लिख देता हूं A R B P, C है क्यू एंड डी जो है उसका मैचिंग हो गया एस। तो इस तरह से जो है फर्स्ट ऑप्शन, फर्स्ट क्वेश्चन का जो है A R B P C Q and D S है आंसर।
अब सेकंड क्वेश्चन में आप देखिए मैचिंग के अंदर शेप ऑफ द मॉलिक्यूल दिया है और हाइब्रिडाइजेशन भी दिया हुआ है, तो अब इसको मैच करते हैं। तो पहला है सी एल एफ। अब दो एटम जब होंगे तो वो तो लीनियर ही होगा, इसका मतलब सी एल एफ को हम ले सकते हैं क्यू से, तो ए का आंसर हो गया क्यू। अब सी एल एफ थ्री, आप याद कीजिए जब हम सी एल एफ थ्री लेते हैं तो यहां पे हम देखते हैं कि बॉन्ड पेयर होता है तीन और लोन पेयर होता है दो, जिसकी वजह से हाइब्रिडाइजेशन हो जाता है एस पी थ्री डी। और एस पी थ्री डी की वजह से जब हम इसको ड्रॉ करते हैं तो ये देखिए सी एल है, एफ, एफ, यहां से एफ और ये दो लोन पेयर, तो ये हो जाता है टी शेप, ये हो जाता है टी शेप। तो सी एल एफ थ्री में हाइब्रिडाइजेशन सबसे पहले हो गया एस पी थ्री डी, तो ये सी एल एफ थ्री का पी भी आंसर हो गया और टी शेप आर भी हो गया। तो बी का आंसर हमारा जो है पी एंड आर दोनों ही है। मैचिंग में वन टू वन मैचिंग भी हो सकता है, इससे ज्यादा भी हो सकता है। इसका देखते हैं सी एल एफ फाइव। अब ये देखिए सी एल एफ फाइव जो है इसमें हाइब्रिडाइजेशन होता है एस पी थ्री डी टू और एक लोन पेयर की वजह से ये देखिए यहां से हो गया सी एल और ये हो गया चार फ्लोरीन, ये पांचवा फ्लोरीन और नीचे हो गया लोन पेयर। तो यहां पे S P three D two hybridization है, एस पी थ्री डी टू, बाकी शेप तो मैच करता नहीं है। और जब हम I three लेते हैं तो यहां पे सी एल एफ फाइव का आंसर हो गया एस, मतलब सी का आंसर है एस, जो मैचिंग है वो एस। इस वक्त आई थ्री माइनस, यहां पे देखिए अब यदि मैं लेता हूं आई थ्री माइनस तो यहां होता है S P three D hybridization, bond pair होता है दो, लोन पेयर होता है तीन, और इस तरह से हम देखते हैं आई आई आई, एक लोन पेयर, दो लोन पेयर, तीन लोन पेयर, और ये हो जाता है लीनियर। तो आई थ्री माइनस के लिए हम लेंगे क्यू, ये हो जाएगा क्यू। तो आपका आंसर है ए का मैचिंग है क्यू, बी का है पी एंड आर, सी का एस एंड डी का क्यू। थर्ड क्वेश्चन में देखिए ऑक्सी एसिड्स ऑफ क्लोरीन जो है लिस्ट वन में है और यहाँ पे सी एल एंड ओ के बीच का बॉन्ड लेंथ है। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले ये जो ऑक्सो आयंस या ऑक्सी आयंस हैं इनका स्ट्रक्चर बनाते हैं और फिर देखते हैं क्या रिलेशन है बॉन्ड ऑर्डर और बॉन्ड लेंथ का। तो सी एल ओ माइनस इस तरह से होगा, C L double bond O, O minus यहां होगा, ये तीन जो है लोन पेयर होता है यहाँ पे, यहाँ पे दो लोन पेयर है, C L double bond O double bond O, O minus हो गया, एक लोन पेयर है। और जब हम C L O four minus लेते हैं तो ये देखिए कोई लोन पेयर नहीं है। तो जैसे जैसे नंबर ऑफ बॉन्ड्स बढ़ते जा रहे हैं, इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बढ़ते जा रहे हैं, बॉन्ड ऑर्डर भी बढ़ रहा है। और बॉन्ड ऑर्डर हम कैसे निकालते हैं, ये हम निकालते हैं, हाँ टोटल जो है पहले हम ले लेंगे इसका number of bonds between two atoms and divided by हम रखते हैं नंबर ऑफ स्ट्रक्चर्स। तो जब हम C L O minus से C L O four minus जाते हैं, नंबर ऑफ बॉन्ड्स भी बढ़ रहे हैं, नंबर ऑफ स्ट्रक्चर भी बढ़ रहे हैं, तो बॉन्ड ऑर्डर जो है बढ़ता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं बॉन्ड ऑर्डर जो है ये ऐसा इंक्रीज हो रहा है इन चारों स्ट्रक्चर में। तो जब बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज होगा तो बॉन्ड लेंथ छोटा होते जाएगा। तो जब बॉन्ड ऑर्डर यहाँ पे वन है तो सबसे ज्यादा जो है बॉन्ड लेंथ होगा। तो देखते हैं सबसे ज्यादा इनमें कौन सा है। देखिए ये वैल्यूज हमें याद नहीं करना है, जस्ट कंपेयर करना है। तो सी एल ओ का जो है ये हो जाएगा। अब 1.7 से जो कम होगा वो H C L O two का होगा, ये वैल्यू आ गया। इससे जो कम होगा H C L O three का आ जाएगा, और जो सबसे कम होगा वो हो जाएगा H C L O four के लिए। तो अब हमारे पास आंसर ये बिल्कुल क्लियर है ना, जैसे जैसे बॉन्ड ऑर्डर बढ़ते जा रहा है बॉन्ड लेंथ कम होते जा रहा है। तो यहाँ पे बॉन्ड ऑर्डर वन है, यहाँ पे देखा जाए तो एक बार डबल बॉन्ड आएगा, एक बार सिंगल बॉन्ड आएगा, तो नियरली 1.5 आ जाएगा। इस तरह से बॉन्ड ऑर्डर बढ़ रहा है, बॉन्ड लेंथ कम होते जा रहा है। तो हम देखेंगे ए का आंसर हो गया क्यू, बी का आंसर है एस, सी का आंसर है आर और डी का आंसर हो गया पी। तो ये जो है करेक्ट मैचिंग हो गया बॉन्ड लेंथ का और वैल्यूज का। क्वेश्चन नंबर फोर जो है Halogens और उसके कलर से रिलेटेड है। तो जैसा आपको मालूम है कि fluorine, chlorine, bromine, iodine, fluorine छोटा होने की वजह से आईपी उसका ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करने के लिए ज्यादा एनर्जी चाहिए, तो जब एनर्जी एब्जॉर्ब ज्यादा होगा तो कम एनर्जी का जो कलर है वो दिखेगा। तो ये होता है येलो कलर का, pale yellow colour fluorine. Chlorine जो है वो ग्रीनिश कलर का गैस है, तो यहां से इस तरह से आ जाएगा। ब्रोमीन जो है लिक्विड है और ये ऑरेंज या ब्राउन कलर का होता है, तो ये बी आर टू हो जाएगा। और आयोडीन जो है सॉलिड है, पर्पल वायलेट कलर का सॉलिड है, तो आई टू का मैचिंग ये हो जाएगा। तो इसका मतलब हो गया एफ फ्लोरीन के लिए ए का आंसर है पी, ए का आंसर हो गया पी, बी का आंसर जो है एस, सी का आंसर है आर एंड डी का आंसर है क्यू। तो ये कलर और Halogens का मैचिंग था, इसको आप नोट कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए ऑक्सो आयंस दिए हुए हैं और इससे रिलेटेड हाइब्रिडाइजेशन और लोन पेयर के ऊपर मैचिंग है। तो सबसे पहले हमें इनका स्ट्रक्चर देखना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो आप याद रखिए सारे के सारे ऑक्सो आयंस हैं उसमें sp3 हाइब्रिडाइजेशन है। तो यहाँ पे यदि मैं लिख दूं हाइब्रिडाइजेशन इन ऑल, यह है sp3, पहले भी हम कैलकुलेट कर चुके हैं। अब हम देखेंगे यहाँ पे ClO माइनस, तो यहाँ पे देखिए सेवन इलेक्ट्रॉन से एक तो ये यूज हो गया, तो बचा कितना, एक लोन पेयर, दो लोन पेयर, तीन लोन पेयर। तो sp3 तो सब में आना है और इसके साथ तीन लोन पेयर, तो थ्री लोन पेयर, तो ये देखिए एक हो जाएगा आर और एक हो जाएगा टी। तो एक हमारा हो गया आर, टी को कैपिटल लिख लीजिए और ये हो जाएगा टी। इसके बाद सेकंड है ClO2 माइनस। अब ClO2 माइनस को देखते हैं, Cl double bond O, O minus. अब यहाँ पे सात इलेक्ट्रॉन में से एक, दो, तीन तो यहाँ है, इसका मतलब यहाँ पे कितने लोन पेयर्स हैं, दो लोन पेयर। तो ClO2 के लिए टू लोन पेयर Q और T तो होना ही है, तो B हो जाएगा Q एंड T। अब देखते हैं हम ClO3 माइनस, ये देखिए Cl double bond O double bond O O minus. अब देखिए इलेक्ट्रॉन्स कितने यूज हो गए क्लोरीन के, एक, दो, तीन। अब यहाँ पे हम इसको ऐसा लिख लेते हैं, दो, तीन, चार, पांच, तो यहाँ पे एक लोन पेयर बचा है। तो ClO3 के लिए एक लोन पेयर हाइब्रिडाइजेशन तो T होना है, मतलब P and T, P and T। अब देखते हैं ClO4 माइनस का structure, Cl double bond O double bond O double bond O O minus. अब यहाँ पे देखेंगे हम क्लोरीन का one two three four five six seven, सारे इलेक्ट्रॉन्स जो है बॉन्डिंग में इन्वॉल्व हो गए, नो लोन पेयर। तो यहाँ पे ClO4 पहला हो गया, नो लोन पेयर, और ये T तो होना ही है, इसका मतलब हो गया S एंड T। तो ये आंसर है, A का है RT, B का है QT, C का PT और D का है ST। T सब में है क्योंकि sp3 हाइब्रिडाइजेशन कॉमन है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स में जो मैचिंग है वो etching of glass, pseudo halogen, pseudo halide, Moissan method के बारे में है और यहाँ पे कुछ आयंस या मॉलिक्यूल्स दिए हुए हैं, हमें मैच करना है। तो सबसे पहले लेते हैं ईचिंग ऑफ ग्लास। ये मालूम है कि glass is attacked by H F और वहां पे हाइड्रोफ्लोरोसिलिसिक एसिड बनता है, इसे ही हम कहते हैं ईचिंग ऑफ ग्लास। तो ईचिंग ऑफ ग्लास के लिए आपका आंसर आ गया, ये हो जाएगा आर। तो ए का आंसर है आर। इस सूडो हैलोजन, जो हैलोजन के जैसा बिहेव करे, तो यहां सूडो हैलोजन का आंसर है हमारा T, C N taken twice, cyanogen, इसको हम कहते हैं साइनोजन, इसका प्रॉपर्टी हैलोजन के जैसा। तो बी का आंसर हो गया टी। सी है सूडो हैलाइड, तो सूडो हैलाइड में आप देखेंगे कि ये भी एक आंसर है और ये भी एक आंसर है, इसका मतलब सी का आंसर क्यू एंड एस दोनों हो जाएगा। और आपको मालूम है कि मॉइजन ने जो है के एच एफ टू का इलेक्ट्रोलिसिस करके मोल्टन स्टेट में फ्लोरीन बनाया था, तो मॉइजन जो है वो फ्लोरीन से रिलेटेड है, तो यहां पे हमने ले लिया फ्लोरीन, तो डी का आंसर हो गया आपका पी। अभी बताइए इसी को यदि सिंगल करेक्ट आंसर जैसा बना देना है मैचिंग की जगह, तो अब यहाँ पे ऑप्शंस क्या रहेंगे, इस तरह से हम चूज कर सकते हैं बी सी डी। अब यहाँ पे जो है ये पी क्यू आर एस इस तरह से आ जाएगा, एस टी हो जाएगा, लेकिन जो करेक्ट आंसर बनेगा उसको मैं देखता हूं। ये हो जाएगा आर, बी का है टी, सी का हो जाएगा क्यू एस और डी जो है ये हो जाएगा पी। तो ऐसे जो ऑप्शन बनेंगे तो सिंगल चॉइस करेक्ट आंसर भी ऐसा बन सकता है और मोर देन वन मैचिंग यदि डायरेक्ट है तो ऐसा बन सकता है। सेवंथ मैचिंग क्वेश्चन में देखिए इधर जो है मॉलिक्यूल्स दिए हुए हैं और यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन है। जब हम लेते हैं एस एफ फोर तो यहाँ हाइब्रिडाइजेशन आता है एस पी थ्री डी और ये एस एफ फोर इस तरह से होता है और एक लोन पेयर होता है। याद कीजिए सीसा स्ट्रक्चर इसका आया था, सीसा स्ट्रक्चर, तो एस एफ फोर जो है एस पी थ्री डी हो गया। एस एफ सिक्स बहुत ही कॉमन है, S P three D two है, S F six S P three D two, याद कीजिए ऑक्टाहेड्रल। तो इस तरह से ऑक्टाहेड्रल या स्क्वायर बाइपिरामिडल इसको कहते हैं। ये हो गया ऑक्टाहेड्रल और हाइब्रिडाइजेशन है एस पी थ्री डी टू। अब देखते हैं आई सी एल थ्री। आई सी एल थ्री जो है इसके अंदर हाइब्रिडाइजेशन आता है एस पी थ्री डी। अच्छा, तो एस एफ सिक्स का ही हो गया, आई सी एल थ्री का एस पी थ्री डी और इसका आता है T shape molecule, I chlorine एक दो तीन, ये लोन पेयर और ये लोन पेयर, तो ये हो जाएगा टी शेप और कई बार जो है शेप के साथ भी मैचिंग आ सकते हैं, इसलिए मैं दे रहा हूं। तो ये हो गया sp3d। I F seven, I F seven जो है ये देखिए आप, आयोडीन एक ऊपर एक नीचे फ्लोरीन है, इसका पांच जो इस प्लेन में है, और ये हो जाता है पेंटागोनल बाइपिरामिडल, ये है sp3d3 pentagonal bipyramidal. तो इसका मतलब I F seven जो है sp3d3। तो ए का आंसर जो है ये आ जाएगा पी, जो बी है उसका आंसर है एस, सी का फिर से पी और डी का जो है आर। इसका मतलब क्यू जो है किसी मैचिंग में नहीं आया है। एट्थ मैचिंग में मॉलिक्यूल्स दिए गए हैं और इसके हाइब्रिडाइजेशन, इसको मैच करना है। तो सबसे पहले देखते हैं सॉलिड PCl5। यदि वेपर PCl5 होता, गैसेस PCl5 होता तो हाइब्रिडाइजेशन होता है sp3d, लेकिन सॉलिड जब है तो ये डाइमर फॉर्म में है। तो यहां पे हम लिखेंगे solid PCl5 is in dimer form P2Cl10। और ये जो P2Cl10 है ये देखिए यहां से, ये है PCl4 plus and PCl6 minus. अब इन आयंस का हाइब्रिडाइजेशन देखेंगे तो ये होता है sp3 और ये होता है sp3d2। इसका मतलब सॉलिड के लिए sp3 and sp3d2, P and R। तो यहां पे आंसर आ गया P and R। अब देखते हैं हम लोग BrF5 का। ये जो BrF5 है, यहाँ पे देखिए सेवन इलेक्ट्रॉन्स थे ब्रोमीन के, तो पांच तो बॉन्ड पेयर हो जाएंगे और एक लोन पेयर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि बॉन्ड पेयर आएगा फाइव, लोन पेयर आएगा एक, BrF5। अब ये कैलकुलेशन तो हम लोग पहले भी देख चुके हैं, आप देखिएगा वीडियोस के अंदर सारे स्ट्रक्चर दिए हुए हैं। तो यहाँ पे इस तरह से हो जाएगा Br fluorine two three four, एक हो जाएगा फाइव, इधर हो जाएगा लोन पेयर। तो BrF5 जो है sp3d2, इसका मतलब आंसर हो गया इसका आर। अब लेते हैं हम Cl2O7। अब ये देखिए Cl2O7 में स्ट्रक्चर ऐसा होता है, double bond O, double bond O, double bond O, और यहाँ भी तीनों ऑक्सीजन जो है ये डबल बॉन्ड से है। तो ये भी sp3 है, ये भी sp3 है। क्लोरीन का जो है sp3 hybridisation. अब ये O तो है ही sp3, तो यहाँ पे एक ही आंसर आएगा sp3। तो हम जाएंगे P पे, C का हमारा आंसर हो गया P. अब लेते हैं XeF4। ये जो XeF4 है, अब देखिए इसके अंदर 8 वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते, 4 तो बॉन्ड हो गया, तो यहां पे हम क्या लिख देंगे, बॉन्ड पेयर हो गया 4, तो लोन पेयर कितना हो गया 4। तो यहां पे सॉरी लोन पेयर हो जाएगा आपके 4 इलेक्ट्रॉन की वजह से 2। तो अब यदि 6 हमारे पास इलेक्ट्रॉन पेयर है, इसका मतलब हो गया ये हो गया एक सी और ये हो गया 4 फ्लोरीन और ऊपर में एक लोन पेयर, नीचे में एक लोन पेयर, तो ये हो जाएगा स्क्वायर प्लेनर। अब ये स्क्वायर प्लेनर जो है वो dsp2 नहीं है, sp3d2 है, तो XeF4 का है आर, तो डी का आंसर हो गया आर। तो इस तरह से जो है मैचिंग हमने लिया, इसको नोट कीजिए आप।